को असलामुलिकम दोस्तों आज की इस वीडियो में एक टॉपिक को डिसकेस करने जा रहे हैं, एकवी पुटेंशियल सर्फेस को तो एकवी पुटेंशियल सर्फेस के हमार पफ देफिनेशन है, that surface at which all points have the same electrical potential is known as इक्वी पुटेंशल सर्फेस वो सर्फेस जिस पर पाई जाने वाले तमाम पॉंट्स का इलेक्टिकल पुटेंशल जो है वो सेम हो उसे हम किएते हैं इक्वी पुटेंशल सर्फेस तो इस टॉपिक को समझाने से पहले हम आपको बताते चलें कि ici lecture हमारे YouTube चैनल Sinboard Teaching पर अपलोड किया गया और ये लेक्चर डॉक्टर अली असगर की तरह से डिलीवर किया जा रहा है अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो आज ही आप हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें और अगर आप Medical ये इंजिनिरिंग यूनिवर्सिटी के एड्मिशन के हवाले से त्यारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस वाटसेप गुरूप को जॉइन कर सकते हो और हमारे वाटसेप गुरूप को जॉइन करने का तरीका है अपना नाम और अपने शेहर का नाम जो है वह इस नंबर पर आप क्या करें वाटसेप हमें कर सकते हैं याद रहे इस वाटसेप गुरूप में हम मुक्तलिफ यूनिवर्सिटी के पास पिपर जो हमारे पास अवेलेबल होते हैं और मुक्तलिफ स्टेंडर्ड बुक्स जो MCQ के लिहाद से बहुत जबर्दस होती हैं वो पीडियर फॉर्म में हम इस वाटसेप गुरूप में सेंड कर देता है तो मेल और फीमेल का वाटसेप गुरूप सेपरेड है तो इसको जोईन करना मन बूलिएगा तो आएए एक्वी पोटेंशल सर्फेस के हम बात करते हैं वो सर्फेस जिस पर पाए जाने वाले तमाम पॉइंट्स का इलेक्टिकल पोटेंशल जो है वो सेम हो उसे हम कहते हैं एक्वी पोटेंशल सर्फेस तो इस टॉपिक को समझाने से पहले मैं आपको थोड़ असा बैसिक बनाते हैं फुर एक्जामपल हमारे पास दो सेम चार्ज़, दो सिमिलर चार्ज़ हैं और इन दोनों सिमिलर चार्ज़, दोनों सिमिलर चार्ज़ हैं दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहें तो पर करीब कैसे हैंगे हम वर्ट टन करेंगे क्या करेंगे हम वर्ट टन करेंगे और इनकों क्या करेंगे करीब लाएंगे और करीब जब हम लाएंगे वर्ट टन करके convert हो जाएगा मतलब इसकी potential energy में इजाफा हो जाएगा इसकी potential energy में क्या हो जाएगा इजाफा होगा तो हमने कहा आपके पास MCQ आता है ना in bringing to similar charge दो similar charge को एक दूसरे के करीब लाते हैं तो जवाब है कि potential energy में क्या हो जाता है इजाफा हो जाएगा potential energy में कैसे इजाफा हुआ क्योंकि हमने वर्टन किया वर्टन करते हैं इनको करीब लाए और अगर मैं इनको छोड़ दू तो यह दुबार अपनी जगापे चले जाएंगे रिपल जन की वज़ा से इसका मतलब कोई ना कोई energy है ना जो इनको खुबार अपनी जगापे लेकर आएगी और वह energy कौन सी है potential energy तो दो similar charges को मैं एक दूसरे के करीब लाता हूँ तो potential energy में क्या होता है इजाफा होता है इसी तरीके से अगर एक positive और negative charge है दो opposite charge है क्या ये खुबा खुबा खुद एक दूसरे के करीब आएंगे जवाब है yes खुबा खुबा खुद एक दूसरे के करीब आएंगे क्योंके positive negative को क्या कर रहा है अट्रेक कर रहा है positive negative को अट्रेक कर रहा है ये क्या हो जाएंगे खुद बाखुद एक दूसे के खुद बाखुद एक दूसे के करीब आ सकते है तो खुद बाखुद एक दूसे के करीब आएंगे तो इसका मतलब खुद बाखुद कैसे करीब आए इसका मतलब यह वा कि इनके पाफ जो पहले से पुटेंशल एनरजी थी ना इसी दिए कि इसे दो सिमिलर है नेगेटिव भी अगर होंगे तो खुबा खुद तो नहीं हैंगे वर्डन करते विलाएंगे तो पुटेंशल एनरजी में क्या हो जाएगा इजाएगा पुटेंशल एनरजी में क्या हो जाएगा इजाएगा इसलिए कि इसे दो पुटेंशल एनरजी में क्या हो जाएगा potential energy में क्या आएगी कमी आएगी तो इसका मतलब निशानी ये रखो कि जब भी कोई काम खुद बाखुद होगा potential energy में कमी आएगी और जब भी कोई काम करवाने के लिए हमें word done करना पर जाएगा कोई चीज करवाने के लिए हमें word done करना पर जाएगा potential energy में जाफा हो जाएगा तो similarly do similar charge एक दूसरे के करीब खुट बाओ-बजू कड नहीं आ सकते, one day end करना था, potential energy में जाफा हॉआ दो opposite charge एक दूसरे के करीब खुट बाओ-बजू कड़ाएंगे, इसका मतब potential energy में कमी आएगी दो similar charge है न नेगेटिव ही हैं तो क्या हुआ तो इसका मतलब इनको अगर मैं करीब लेकर आता हूँ इनको मैं क्या करता हूँ करीब लाता हूँ तो खुबा कुछ तो नहीं आएंगी one turn करना परेगा potential energy में जाफा होगा और दो similar charge है एक दूसर से दूर जा रहे हैं दूर तो खुबा कुछ चले जाएंगे खुबा कुछ जाएंगे तो potential energy में क्या आजाएंगी कमी आएगी तो अब मुझे एक इस MCQ का आपने जो है वो क्या करना है answer देना है मजीर एक भी potential से पहले number 10 का जो paper में आया न if okay double 10 नहीं number 8 sorry in bringing an electron towards another electron electrostatic potential energy of a system इसमें कहा जा रहा है in bringing an electron towards another electron एक electron को जब मैं दूसरे electron के करीब लेकर आता हूँ electrostatic potential energy system की जो electrostatic potential energy है उस पर क्या फर्ग पड़ता है A में कहा जा रहा है decreases B में कहा जा रहा है increases C में कहा जा रहा है remain unchanged this is not uncharched this is unchanged और D में कहा जा रहा है become zero तो उमीद है कि उस पिछली बात को सुनने के बाद आपके पास जवाब होगा इसका और आपने comment में लिख कर बताना है कि आपकी participation कितनी strong है तो number 8 का जो answer होना चाहिए बाई एक electron को दूसरे के करीब ला रहे है दो similar charge एक दूसरे के करीब खुद बाखुद तो नहीं जाएंगे burden करना परेगा इसका मतलब potential energy में क्या हो गया इसका मतलब potential energy में जो है वो इजाफा हो गया इसका मतलब 8 का answer क्या है बी तो यहां मैं इस चीज़ को समझाना अब मैं आपको एकवी potential surface थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ बाई हमारे पास यह एक source charge है जो के positive है और हमें मालूब है कि positive charge की जो electric lines of forces जो होती है positive charge की electric lines of forces जो होती है वो away होती है positive charge की electric lines of forces जो है वो क्या है यह सारी के सारी अवे हैं अब मैं क्या करता हूँ पहली condition test charge को यहां रखता हूँ और आपको मालूम है test charge भी positive होगा ना test charge भी क्या होगा हमेशा positive होगा standard चैप्टर की शिर्वास से हम डिसकस करते आ रहे हैं पहली condition test charge को यहां रखा यह इसको डिपल कर रहा होगा ना दूसरी condition test charge को यहां रखा तीसरी condition test charge को यहां रखड़ा हो फिर test charge को यहां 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 और यहां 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 यह और पुटेंचिल एनरजी किसकी ज़ाद होगि तो हमको जवाब होगा पुटेंचिल एनरजी तो सब की सेम होगी अगर अगर दूर करोगे तो प्र इंक्री tiq Kees पुटेंचिल एनरजी की बात होगी। अगर तमाम कंडिशन में टेफ चार्ज जो है वो सोर्स चार्ज के मकाबले में एक्वल डिस्टेंस पर तमाम कंडिशन में टेफ चार्ज जो है वो सोर्स चार्ज के मकाबले में क्या है एक्वल डिस्टेंस पर है तो यहां हम बात करते हैं कि पोटेंशल एनरजी की अगर बात करेंगे मैं TEF charge को यहां रखो, यहां रखो, यहां रखो, यहां रखो, इन में से किसी भी point पर रखोंगा तो TEF charge की value जो होगी, potential energy जो होगी, TEF charge की same रहेगी, इसका मतलब यह पूरा surface क्या है, इसका मतलब यह पूरा surface है, equie potential surface यह पुरा का-पुरा surface क्या है あ typically potential surface और Aunque potential surface की definition क्या थी that surface at which all points have the same electrical potential वो surface जिस पर पाई जाने वाले तमाम points वो surface जिस पर पाई जाने वाले तमाम points का जो electrical potential है तमाम points का electrical potential है वो क्या हो पाई आहूं Doy क्या ऐसी तरीं यू पूरा तो यह भी है एक्वी पोटेंशल सर्फेस क्या है यह भी एक्वी पोटेंशल सर्फेस के लाएगा अगर यह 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 एक्वी कई इकवी potential surface बन सकते हैं तो हमारे बस definition क्या बनी that surface at which all the points have the same electrical potential is known as equipotential surface वो surface जिसमर पाई जाने वाले तमाम points की जो potential energy हो वो क्या हो same हो से कहते हैं equipotential surface अब aptitude में पहले तो इसकी definition आगी aptitude में इसको सवाल देखो वे अगर आपको याद हो ना हमें जहां वर्डन करना परा था हमें जहां वर्डन करना परा था वहां potential energy क्या थी same थी एक बात यहां important यादा किये का भाई जहां जहां वर्डन करना परा था वहां potential energy क्या थी same थी अगर मैं एक point को यहां से यहां लेकर जाता हूँ क्या मुझे यहां potential energy बे कोई फर्ख पढ़ा potential energy बे कोई फर्ख नहीं पढ़ा potential energy बे फर्रक नहीं पढ़ा इसका doinा मुझे work done करने की जरुवत नहीं है इसलिए कि अगर मैं इसकों यहां से यहां लेकर आता हूँ तो भी potential energy सेम रहती है potential energy सेम रहती है इसका मतलब मुझे what done करने की जरुवत नहीं है इसलिके से इसको मैं यहां से यहां लेकर आता हूँ यहां से यहां लेकर आता हूँ यहां से यहां लाता हूँ मुझे what done करने की जरुवत इसलिए पेश नहीं आ रही है पर अगर आप किसी पार्टिकल को क्या करवाते हो? तो वर्ट दन की जरूद मैं रही होता है अब इस लeval पर क्या होता है? पेपर में सवाल आता है नुमेरिकल होता है डेटा दिया हूँ होता है और अलग-वेलू दीभी होता है तो उसमें कहा जा रहा है कि ये particle जो है वो फ़ला फ़ला distance भी कर रहा है एकवी potential surface पर क्या कहा जाता है एकवी potential surface पर वो particle क्या कर रहा होता है move कर रहा है तो आपने बगेर सौल के जा करना है आंसर देना है क्योंकि हमें मालूम है कि वर्टन की वहां जरुवत नहीं होती एक्वी पोटेंशल सर्फेस पर हमें पार्टिकल को मुफ करवाने के लिए वर्टन की जरुवत नहीं होती तो यह पॉइंट बड़ा ज़रूर याद रखिएगा इसी तरहिगे सी कोहों ना ए क्या है इंगा ए और आ खर했त औरनि यहां और फी अपिधिन उसांडु और्पोटेंशल सर्फेस ठी क्या होता है आप देखो यह क्या हरी जा रही है और यह पोटेंशल सर्फेस जो क्या है59 अगर षर्काहिश कर कर के देखू तो इंगल क्या बन रहा है एक्वी पुटेंशल सर्फेस के दर्मान इंगल क्या हो रहा है 90 डिग्री यहां अगर मैं इसको थोड़ा सा गड़ देखूँ छोटा करके यह क्या है 90 डिग्री यहां पर देखो तो भी 90 डिग्री यहां इसी दिगर से यहां अगर देख लो तो भ बड़ा एक फेवरेट सवाल होता है तो अगर आज के ये लेक्षिर समझ में आया है तो बेटा कमेंट में अपना फीड़ बेक जरूर दें याद रहें आपका फीड़ बेक हमारे लिए फ्यूल का किंटायर अदा करता है जो हमें मजबूर करता है कि हम जादा से जादा एप्टीडूट के लेक्चर को अपलोड करें इस वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेयर करके हमारे सब्का जारिया में हमारे हिस्सेदार बनें थैंक यू वेरी मच्च अल्ला हाफिज